मनसौर में सयुक्त सहकारी समीटी पैक्स कर्मचारी महासंग के नतरत्व में मनसौर जिले के सहकारीता समीटी के कर्मचारीों के ज़वारा अपने प्रमुख मांगू को लेकर कलम्मंद हर्ताल चारी है तीसरे दिन की हरताल में पैक्स कर्मचारियों ने सरकार को कुम्ब करनी या नींद में बता कर प्रदर्शिन किया संधर्थन के मीडिया प्रभारी नईम पठान ने बताया कि वे कई वर्षों से अपनी जैस मांगो को लेकर संधर्श कर रहे हैं उन्होंने कहा कि हमारे सेवा मान में लाभ शब्द जोड इससे हमें वेतन नहीं मिल रहा है इसलिए उनकी मुख्य मांग यही है कि सेवा नियम में लाभ शब्द को विलोपित करें और पैक्स कर्मचारियों को वेतन मान दिया जाए इसके साथ यानी मांगो को लेकर सरकार महापंचायद बुलाए, सहकारित करमचारियों की मांगो को सुने और उनका निराकरण करे प्रदर्शन कर रहे कर्मचारियों का कहना है कि अगर सरकार हमारी मांगे नहीं मानती है तो 22 अगस्त को भुपाल में पहुँच कर प्रदर्शन करेंगे कि हमारी जायज मांगों के लिए शाषन सहयोग प्रदान करें और हमारी जायज मांगों को शाषन पूर्ण करें चुकि स्वयकरिता विबाग सेवा का माध्य में और लगातार हम आमद्यन की सेवा के लिए प्रयासरत हैं उसके पश्यात भी इतने साल भीद गए और हमारे मांग प्रदेश करेंगे और 22 तारीग को भवाल में हमारा एक बहुती बढ़े स्तर पर ज़ो जंगी धरना प्रव्डेश्ण किया जाएगा और लगातार हम इसको लिए प्रयास करेंगे जब तक मंद्य प्रदेश आशान हमारी बातो को नहीं मांगए मनसौर से पिड़ी बिरागी की रिपोर्ट